अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि एरिया चार्ट्स क्या होते हैं और tableau में किस तरीके से बनाया जाता है। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। आप सीख रहे हैं ना? Let's jump into the screen. तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमारे पास एक सैम्पल डेटा है जो हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर डाउनलोड किया था, उसके ऊपर जाते हैं और उसे डेटा को यहाँ पे लेके आते हैं। तो मैं न्यू डेटा सोर्स पे क्लिक करता हूँ, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे करता हूँ और sample super store dot X L S X ये वाला डेटा जो है इसे लेके आता हूँ, एक्स एल एस का सॉरी। इस डेटा को यहाँ पे लाने के बाद हमारे पास ऑर्डर्स हैं, पीपल हैं, रिटर्न है। तो ये हमारे पास काफ़ी चीज़ें, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ and here you can see कि हमारे पास ये वाला डेटा मौजूद है। मैं क्या करता हूँ, इस डेटा को इस तरीके से यहाँ पे ड्रैग कर देता हूँ। ड्रैग करने के बाद ये हमारे पास पूरे का पूरा डेटा जो है वो यहाँ पे आ गया। अब मैंने क्या करना है, इस जगह पे क्लिक करना है न्यू वर्कशीट के ऊपर। अगर मैं इसको आपको दिखाऊं तो आपके पास कुछ इस तरीके से यहाँ पे न्यू वर्कशीट होगी एक। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पे नई शीट बना के इसका नाम रख देते हैं एरिया चार्ट। एरिया चार्ट इसका नाम रखा है। अब वापस जाते हैं। अब हमने क्या करना है, यहाँ से दो चीज़ें सेलेक्ट करनी है जिसमें हम कोई भी चीज़ ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास काफ़ी डेटा सेट जो है यहाँ पे मौजूद है, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे सेल्स का डेटा है, हम इस पर सेलेक्ट का जो है वो बटन दबा देते हैं या हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं और सेल्स को उठा के हम यहाँ पे रोज़ के अंदर ले आते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास सेल्स आ गई हैं। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे कैटेगरी है, सिटी है, कंट्री है, customer ID, customer name, order date, order ID and there are many other things here. ठीक है, तो हम कोई भी एक चीज़ उठा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ऑर्डर डेट को उठाता हूँ और इसको उठा के हम यहाँ पे रख देते हैं। अब आप चेक करें कि हमारे पास ऑर्डर डेट के हवाले से यहाँ पे ये वाला चार्ट बन चुका है। हमने क्या करना है, अपनी राइट साइड पे जाना है और इस एरिया पे चार्ट पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारे पास इस तरीके से एरिया चार्ट जो है वो बन के आ जाएगा। मैं शो मी पे क्लिक करके इसको बंद कर देता हूँ। अब ये हमारे पास एरिया चार्ट एक बन चुका है। ठीक है, हम इसको एरिया चार्ट क्यों बोलते हैं, क्योंकि जितना भी एरिया होता है यहाँ से यहाँ तक का वो प्रॉपर शेडेड रीजन होता है। आप यहाँ से कलर भी चेंज कर सकते हैं, you can do a lot of other things. Second तरीका यह है कि आप यहाँ पे क्लिक करें, यहाँ पे लाइन पे क्लिक करेंगे तो ये लाइन चार्ट बन जाएगा, बार पे क्लिक करेंगे तो बार चार्ट बन जाएगा, एरिया पे क्लिक करेंगे तो ये एरिया चार्ट बन जाएगा। अब इसमें आप और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास इसी जगह के ऊपर सब कैटेगरी भी है, स्टेट भी है, सिटी भी है, कंट्री भी है। सो अगर हम कंट्री की बेस पे यहाँ पे एक कॉलम ऐड करेंगे then you will see कि हमारे पास कंट्री वाइज यहाँ पे डेटा आ जाएगा। ऑब्वियसली यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स का डेटा है तो ये कैटेगरी हमारे पास नहीं इस तरीके से काम करेगी। तो मैं इसको उठा के साइड पे ले आता हूँ। यहाँ पे मैं सिटी का जो कॉलम है उसे ऐड करता हूँ और आप देखेंगे कि हमारे पास एरिया चार्ट बाय सिटी की बेस पे हमारे पास ये एरिया चार्ट बन चुका है। And you can also sort this based on your city. जो भी आपको डेटा चाहिए, जिस भी सिटी का चाहिए, आप उसकी बेस पे भी कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप फिल्टर्स पे जा सकते हैं और यहाँ से फिल्टर सेलेक्ट करने के बाद अपनी मर्ज़ी से कोई भी जो सिटी है उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये मैं दो या तीन सिटी सेलेक्ट करता हूँ, यू विल सी कि उनका आपस में क्या डिफरेंस चल रहा है। तो एक तो तरीकाकार ये है, ठीक है। सेकंड ये है कि आप सिटी को उठाएं और कलर के ऊपर ले जाएं, so you will see different colours based on each city name, ठीक है। तो यहाँ पे आप होवर करेंगे तो आपके पास डिफरेंट सिटी के नेम्स आ जाएंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे अगर, हम्म, कस्टमर नेम ही नहीं, प्रोडक्ट नेम को क्लिक करता हूँ और मैं टूल टिप पे ले जाता हूँ, देन यू विल सी कि हमारे पास प्रोडक्ट का नेम जो है वो भी आ जाएगा based on each tool tip. Tool tip क्या होती है कि जब भी आप कहीं पे होवर करते हैं तो आपके पास जो टेक्स्ट लिखा आता है उसको टूल टिप बोला जाता है। So here you can see कि हमारे पास अच्छा खासा जो है वो टूल टिप जो है वो हमारे पास आ रही है। अगर मैं यहाँ से सिटी को रिमूव करूँ and still you can see कि हमारे पास मल्टीपल जो नंबर्स ऑफ प्रोडक्ट हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। इसी वजह से एस्टेरिक का साइन जो है हमारे पास आ रहा है। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे, अ, कंट्री को कलर में डाल देता हूँ क्योंकि मेरे पास एक ही कंट्री है। You will see there is no much difference क्योंकि हमारे पास एक ही कंट्री है। Other thing we can do, we can actually add this product ID, तो हमारे पास ये भी यहाँ पे आ जाएगा। तो हमारे पास there are many product ID, filter and then add पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी, अ, प्रोडक्ट आईडी को based on our wild card entry. ये सारी की सारी प्रोडक्ट आईडीज़ हैं। ऑब्वियसली इतने ज़्यादा कलर्स हम ऐड करेंगे तो कोई सेंस नहीं बनेगी। बताने का मकसद ये है कि आपको वो चीज़ ऐड करनी है यहाँ पे which make sense. For example मैं कैटेगरी को कलर में ऐड करता हूँ, नाउ यू विल सी कि हमारे पास तीन कैटेगरी हैं, फर्नीचर की, ऑफिस सप्लाईज़ की और हमारे पास टेक्नोलॉजी की। नाउ इट मेक सेंस कि आप इस तरीके से इस एरिया चार्ट को यहाँ पे ऐड कर दें। और आपको मैंने पहले भी बताया कि अगर आप इस पर डबल क्लिक करते हैं then you can actually edit the axis, आप रिफर्स भी कर सकते हैं, कस्टम भी कर सकते हैं और टाइटल को भी चेंज कर सकते हैं, सेल्स पर ईयर भी कर सकते हैं, whatever you want to do you can do that. और यहाँ पे ईयर ऑर्डर डेट को भी आप चेंज कर सकते हैं, it's totally up to you. So Y axis और एक्स एक्सिस जो है वो आप अपनी मर्जी से चेंज कर सकते हैं। एरिया चार्ट हमें बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन देता है बेस्ड ऑन डिफरेंट थिंग्स। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से एरिया चार्ट को यूज़ करते हैं, बट आई वुड रिकमेंड कि जब भी आप एरिया चार्ट को यूज़ करें कम कैटेगरीज यानी कि लेस देन टेन या ट्वेल्व कैटेगरीज को आप यूज़ करें, यहाँ पे ज़्यादा को ना करें। ऑन दी अदर साइड जब आप एरिया चार्ट बना रहे होते हैं तो इट वुड बी नाइस कि आप अच्छे कलर्स का इंतखाब करें। और यहाँ से आप ओपेसिटी भी चेंज कर सकते हैं लाइक दिस। अब चेक करें कि आपका एरिया चार्ट बहुत डार्क है और यहाँ पे थोड़े से फेडेड कलर जो हैं वो आ रहे हैं, ठीक है। So this was area chart. मैंने tableau की प्लेलिस्ट का पूरा का पूरा लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और ये कोर्स जो है टोटली फ्री में आपके सामने हाजिर है। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं जहाँ पे आपको मैं इंशाल्लाह डैशबोर्ड्स बनाने सिखाऊंगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।